हेलो दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि कंप्यूटर क्या होता है तो आजकल सभी लोगों ने देखा होगा आपने भी देखा होगा कंप्यूटर होता क्या है अगर नहीं देखा तो भी कोई बात नहीं है इसमें अगर आप गया होंगे जैसे मान लिजे कोई फॉर्म बन जाता है और तो आपने देका होगा यह टिवी में देखे होंगे यहाइगे वोग यूज करता है SUBSCRIBE यह पिर पिर क्या करतो नियूज चेनल वेगर में computer देखे होंगे लोग use करते हैं तो आप देके कमपपुटर लेकिन अगर आप कंप्यूटर काभी जानने का मौका नहीं मिला कि कंप्यूटर होता क्या है कंप्यूटर काम कैसे करता है तो उन लोगों के लिए मैं वीडियो बनाना चाहरा हूं थाकि एक साक्षरता हो कंप्यूटर के बारे में कि कंप्यूटर क्या है कैसे सब कुछ होता है कंप्यूटर में तो सबसे पहले देखेंगे कि कम्प्यूटर देखने में कैसा लगता है आप पहले भी देखें होगे तो मोटा मोटी ऐसा होता कम्प्यूटर देखने में इसमें देखी क्या है सबसे पहले जिस पर ध्यान जाएगा आपका है इसमें मॉनिटर है यह जो पाट है जो टीवी स् आप इसको टीवी स्क्रीन जैसा लगता है देखने में आप इसको टीवी स्क्रीन जैसा ही समझ लीजे नाम उतना याद रखने का जरूत नहीं बेसिक हाली आइडिया होना चाहिए दूसरा चीज क्या आपका ध्यान जाएगा की बोर्ड जिससे इसमें की टाइब करते हैं इसमें करीएगा तो बरीट आफ कुछ दिखेगा कीबर कैसे लिखते हैं का यूड और क्छिए के लिए स्क्रेंब अब है माउस मॉ-स माउस में कैसे लिखेंगे माउस ओके यह होगे माउस और माउस से क्या आता है माउस को पकटके घुमाईए गा तो स्क्रीन पे जो करसर है वह पॉइंटर टाइप का होता है चोटा सा पॉइंट वह आगे पीछे घुमता है और चौता चीज़ कहा है यह जो LyIN के यह पूड कीौका की एके मतलब होता है सेंट्रन प्र रॉसेसिंग युनिने इसको जनने के जरुते हैं वैसे लिखता हूं मैं सेंट्रल सेंट्रर प्रॉसेसिंग हैels a unit है कि एंग है इसुपनिशुर्ण कर दिसे सुने को दिमाग चेहां पर हो साराऍह जीतना भीсон 進 elic EWC in करिए बाकी चीज का है कंप्योंटर से टाइप किजिए और यहां पर स्क्रीन कर सकते हैं तो लेकिन जो चीज काम हो रहा है, वो computer के CPU के अंदर ही हो रहा है, CPU को कह सकते है computer का brain है, okay, brain, यह समझे brain, सारा चीज़ें ही पर होता है, okay, यह हो गया, तो computer क्या है basically, आप सुचेंगे कि computer क्या हो, यह तो अलग-अलग चीज़ हो गया, तो यह जो पूरा यह सब कुछ मिला के computer हो गया, चारों चीज़ मिला के समझे computer हो गया, okay, ऐसा नहीं है, computer में सिर्फ चार चीज़ होता है, किसी-किसी computer में कुछ और भी हो सकता है, जैसे कहें पे देखां कि printer होता है, या कुछ और इसे camera लगा हो रहता है, आपका अधार card में जाएगा तो camera लगा रहता है, वो भी computer का part हो सकत है, लेकिन एक चीज़ जैसे किसी-किसी computer में monitor नहीं होगा, ऐसा भी हो सकता है, किसी computer में mouse नहीं होगा, किसी computer के keyboard नहीं होगा, ऐसा हो सकता है, लेकिन CPU को तो होना ही होना है, बिना CPU का computer नहीं हो सकता है, तो computer में CPU होना बहुत ज़रूरी है, ज़रूरी नहीं है, बिना CPU के computer अब देखिए, गम्प्यूटर क्या हुआ फिर एक system यह चारो चीज का मिला के बना computer समझ गया, computer गोई एक चीज नहीं है, computer क्या करता है, आपका input लेता है, आपका जो, आप कुछ information डालते हैं प्रासेस करता है अश्मीन को कहें ईपुड़ी जैसे लिक विए क?」 मतलब जैसे एड करने बोले करने और वीडियो सतना सब्राइब करने बोले है वह सब काम काम कंत्रैक्षर आप настолько सब्सक्राइब निम्च Kimberly करेगा okay यह और कम्प्यूटर सिस्टम है एक चीज नहीं कोई अधिक नहीं इन इसमें मात्रइंव आधिेर कोंपूटर से रहे हुआ चाहिए सब कुछ मिला कि उन्पीटर बनायरोम और गया निधेरिट ऑगल करर स recorded साइबर कैफे वगरह में तो बहुत जगह आज के लैपटॉप भी रखते हैं तो लैपटॉप में बोले हैं कि इसमें तो चार चीज दिख नहीं रहा है असा आपको लग सकता है लेकिन इसमें भी चार चीज है देखिए यह जो सामने दिख रहा है स्क्रीन तो आपको आराम स यह से क्या होगा कर सकते हैं अ कि कॉछ त्म्हों आपो बोले यह द्यान ты अगया को यहाँ पर अगर आप सामने से देखें होंकि लैपटॉप तो तो यहां पर टॉच करने वाला होता है यहां पर टॉच करीगा तो माउस जैसा काम करता है लेकिन हाथ से टॉच करके आप इस पर हाथ से घुमाईएगा तो इसको यही है माउस इसका समझ गया है क्या माउस माउस कहते हैं लेकिन ल Sahbza में इसको टर्चपेज भी कहा जाता है वे मैं इसलिए जानकारी क्कीट होता क्या और अब मैंने तीन जीद दिखा दिया लेकिन सबसे इंपॉर्टन चीज तो CPU जो है वो तो इसमें दिखी नहीं रहा कहीं पर वो डबा जैसे जो पीछे था देखिए यहां पर देखिए मॉनिटर दिख गया कीबोड दिख गया माउस दिख गया लेकिन यह सेंट्रल प्रोसेसिंग उनिट जो है जो ब्रेन है कंप्यूटर का वो स्थिप्यू हो गया नीचे आएरिया में यह पूरा यहां से यहां तक होता है पूरा इस Nederлаг लेकिन नीचे होता है उपर नहीं उपर तो कीबॉड तो देख लिए कॉक्रे लेपटाप भी देख लिप एकूट्य में अब देखिँ रहा है किबूटर में क्या लगावा था की keyboard or mouse में एक खास बात किया दोनों में कि दोनों क्या है input device input device input device मतलब जब आप computer पर type करते हैं तो computer उस information computer के अंदर information चले जाता है okay mouse में जब आप click करते हैं computer के अंदर information चले जाता है जब information computer के अंदर जा रहा है तो उसको कहते हैं input device, in मतलब अंदर, computer के अंदर जब information जा रहा है, तो input device हो गया, आप बुलिए कि mic कैसे input device है, माइक जो है, जब माइक में बोलते हैं, आवाज आपका अंदर चले जाता है, आपकी मोग से आवाज निकला और computer के अंदर चले गया, तो इसलिए mic भी input device है, camera input device कैसे है, camera क्योंकि आप camera के सामने खाड़ा रहते हैं, और आपको picture बुले लेता है, picture computer के अंदर चले जाता है, इसलिए camera भी input device है, scanner क्या होता है, अपको बताते हैं, यहां पर क्या होता है, paper रखी, इसमें paper में कुछ भी दिखा रहेगा, तो scanner क्या करेगा, इसमें बटन दबाईएगा, तो क्या होगा, computer के अंदर पूरा page का printout जैसा अंदर में दिखे, लेकिन वो print नहीं है, computer के अंद पर वो अंदर store हो गया, save हो गया, समझ गया, तो scanner भी एक तरगा input device है, क्योंकि आप एक paper रखे, और उसका paper पर जो चीज लिखा हुआ था, computer उसका अंदर ले लिया, सारा जानकारी ले लिया, जब computer जानकारी लेता है आपसे, यानि आप computer को जानकारी दे रहे हैं, तो वो input device हो, okay, input मतलब अंदर, मतलब computer के अंदर जा रहा है, तो input हुआ, उसी तरह, जब computer से कोई information, कोई जानकारी बाहर आ रहा है, तो output device हो गया, जैसे, सबसे पहला example क्या हुआ, monitor, ये, monitor output device कैसे हुआ, क्योंकि आप उसको देख रहे है, computer आपको चीज दिखा रहा है, जो फोटो के अंदर जा रहा है, तो keyboard होगे input device, लेकिन computer जो चीज आप type कर रहा है, उसी चीज को आपको computer आपके monitor पे दिखा रहा है, तो monitor होगे output device, उसी तरह, mouse में जब ऐसे घुमाते हैं, तो mouse जब होगे input device, लेकिन mouse जब घुमाते तो यहाँ उपर में घुमता हो, दिखता है monitor पे, तो दिखता कहां पे, monitor पे, इसलिए monitor होगे output device, speaker output device कैसे है, speaker output device क्योंब है क्योंगी, आवाज computer के अंदर से, computer के बाहर आवाज आ रहा है, आप सुन रहे हैं, तो computer के बाहर जब कोई चीज जाता है, तो उसका output device करते हैं, out मतलब बाहर, computer के बाहर गया, तो output हो गया, printer output device कैसे हुआ, printer में क्या होता है, आप जैसे railway ticket book कराने गया होगे, तो क्या करता है, mouse पे क्लिक करेगा, print एक button रतस पे क्लिक कर देगा, तो printer से page निकलेगा, उसमें सार output device हो गया, computer के अंदर कोई चीज जा रहा है, input device हो गया, तो यह हो गया, basic धाचा computer का, computer का अलग अलग जो component है, जो चीज से computer बना हुआ है, वो सिर्फ चीज दिखा रहते हैं, एक बाद फिर से देखेंगे, computer क्या होता है, यह एक तरह का system है, तीन चार चीज को मिल के बना उके, उसमें क्या होता है, monitor हो सकता है, जिसमें आप TV screen जैसा है, keyboard हो सकता है, typewriter जैसा जिसमें type कर सकते हैं, mouse है जिसको की पकड़ के आप घुमाते हैं, और उसमें बटन मगरे क्लिक कर सकते हैं, monitor पर दिखेगा, और सबसे important क्या है, computer का brain, जो यह CPU हो गया, सारा चीज, सारा processing, जितना calculation है, जोडगटा, गुना भाग, वीडियो को play करना है, internet पर जाना है, website को खोलना है, सब कुछ computer का CPU के अंदर ही होता है, CPU computer का brain है, तो इस वीडियो में इतना है, इसका मकसद यही था, कि आपको एक computer के बारे में, एक तो मामूली सार, मामूली धाचा कैसा होता, उ computer, उसके धन करी देना वीडियो का मकसद था, इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद, हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि computer क्या होता है, तो आज कल सभी लोगों ने देखा होगा, आपने भी देखा होगा, computer होता क्या है, अगर नहीं देखा तो अभी कोई बात कंप्यूटर का भी जानने का मौका नहीं मिला कि कंप्यूटर होता क्या है कंप्यूटर काम कैसे करता है तो उन लोगों के लिए मैं वीडियो बनाना चाह रहा हूं थाकि एक साक्षरता हो कंप्यूटर के बारे में कि कंप्यूटर क्या है कैसे सब कुछ पार्ट है तीवी स्क तो आपने देखा होगा या टीवी में देखने में कैसा लगता है आप पहले भी देखे होगे तो मोटा मोटी ऐसा होता कम्प्यूटर देखने में इसमें देखी क्या है सबसे पहले जिस पर ध्यान जाएगा आपका वह है इसमें मॉनिटर है यह